हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। बहुत बहुत स्वागत है आप सबका कुकिंग एंड मी की एक और मज़ेदार सी कुकिंग एपिसोड में। तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ ये स्पेशल और ऑथेंटिक सी बंगाली चिकन डाक बंगलो की रेसिपी। और साथ ही मैं आप सबको ये भी बताने वाली हूँ कि इस रेसिपी को चिकन डाक बंगलो ही क्यों कहा जाता है। तो चलिए बिना देर किए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो का अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो इसे ज़रूर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले चिकन। मैंने यहाँ पे लगभग सात सौ ग्राम चिकन लिए है, जिसे मैंने बिल्कुल अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब इसे हमें मैरिनेट करना है। तो मैरिनेट करने के लिए इसमें हम ऐड करेंगे एक टेबलस्पून नमक, एक टेबलस्पून हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून जीरा पाउडर और धनिया पाउडर एक टेबलस्पून। इसके बाद इसमें हमें ऐड कर देने हैं लगभग दो बड़े टेबलस्पून जितना मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों के तेल। और साथ ही इसमें हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन के पेस्ट। मैंने यहाँ पे लगभग दो बड़े टेबलस्पून जितना अदरक लहसुन के पेस्ट यूज़ किए हैं। और नेक्स्ट इसमें हम डालेंगे दही। दही भी मैंने यहाँ पे लगभग दो बड़े टेबलस्पून जितना यूज़ किया है। और फिर इन सबको हमें बिल्कुल अच्छे से हाथों का यूज़ करके मिला लेना है। दोस्तों, मैरिनेट करने के लिए हमेशा अपने हाथों का ही यूज़ करें, इससे मसाले बिल्कुल अच्छे से कोट हो जाते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, अब हमारे ये चिकन बिल्कुल अच्छे से मैरिनेट हो गए हैं। अब इसे हमें ढककर लगभग एक घंटे के लिए फ्रीज़र में रखना है ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाए। तो तब तक हम यहाँ पे मसाला रेडी कर लेंगे। दोस्तों, मैंने यहाँ पे कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं। लौंग, इलायची, दालचीनी, काली मिर्च, जावित्री के फूल, थोड़े से जीरा, सौंफ, धनिया और दो सूखी लाल मिर्च। इसको दोस्तों एक गरम पैन में लो फ्लेम में हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। इसे हम लगभग दो से तीन मिनट बिल्कुल अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक ना इसमें बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगे। दोस्तों, यहाँ पे मैंने दो सूखी लाल मिर्च का यूज़ किया है, आप अपने स्वाद अनुसार इसमें ज़्यादा या कम ऐड करें। तो अब इसको हम ठंडा करके एक ब्लेंडिंग जार में निकाल लेंगे और फिर इसका एक पाउडर बना लेंगे। तो चलिए अब हम कुकिंग प्रोसेस शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई लिया है जिसमें मैंने लगभग तीन से चार बड़े टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल डाल दिए हैं। जैसे ही तेल गर्म हो जाए इसमें हम लगभग चार मीडियम साइज़ के आलू को डालेंगे। इस रेसिपी के लिए दोस्तों हम आलू को बिना काटे कुक करते हैं, इसीलिए इस रेसिपी के लिए आप मीडियम साइज़ के आलू या उससे छोटे साइज़ के आलू का ही यूज़ करें। तो अब इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक बिल्कुल अच्छे से फ्राई करना है। तो इसे फ्राई करते समय इसमें हम डालेंगे एक छोटा टेबलस्पून हल्दी पाउडर और नमक एक छोटा टेबलस्पून, और फिर इसे हम जब तक गोल्डन ब्राउन हो जाए बिल्कुल अच्छे से फ्राई करते रहेंगे। तो ये लीजिए, अब हमारे ये आलू बिल्कुल अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। तो अब इसे हम एक एक करके इस तेल में से निकाल लेंगे और फिर इसमें हम हमारे ये बॉइल्ड किए हुए अंडे को डालेंगे। मैंने इस रेसिपी के लिए दो बॉइल्ड अंडे का यूज़ किया है, आप चाहे तो इसे ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। इसे भी हमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक ही फ्राई करना है, ज़्यादा फ्राई बिल्कुल भी ना करें। और फ्राई होने के बाद इसे भी हम तेल से निकाल लेंगे।
तो अब दोस्तों कढ़ाई में ऑलरेडी बहुत ऑयल है तो मैंने इसमें एक्स्ट्रा ऑयल ऐड नहीं किया है, आप चाहे तो ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें लगभग एक छोटा टेबलस्पून जितना चीनी ऐड किया है। इससे दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छी सी कलर आती है। अब नेक्स्ट इसमें हम ऐड कर देंगे प्याज। प्याज मैंने यहाँ पे लगभग तीन बड़े साइज़ के ऐसे स्लाइस कर लिया था जिसे मैंने ऐड कर दिया है। इसे दोस्तों हमें गोल्डन ब्राउन होने तक बिल्कुल अच्छे से फ्राई करते रहने हैं। तो ये देखिए दोस्तों, लगभग चार से पाँच मिनट बिल्कुल अच्छे से फ्राई करने के बाद इसमें कितनी अच्छी सी गोल्डन ब्राउन वाली कलर आ गई है। तो जैसे ही इसमें कलर आ जाए इसमें हम ऐड कर देंगे अदरक और लहसुन के पेस्ट। मैंने इसमें लगभग दो बड़े टेबलस्पून जितना अदरक लहसुन के पेस्ट यूज़ किए हैं। अब इसको हम बिल्कुल अच्छे से फ्राई करेंगे लगभग तीन चार मिनट के लिए, जब तक ना इसमें से इसकी रॉ स्मेल बिल्कुल अच्छे से चली जाए। तो इस रेसिपी में बहुत ही अच्छी वाली कलर लाने के लिए इस तेल में हम ऐड कर देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लगभग एक टेबलस्पून और साथ इसमें हम ऐड करेंगे हल्दी पाउडर एक टेबलस्पून। दोस्तों आप चाहे तो प्याज के ऐड करने के पहले भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इससे दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छी वाली कलर आती है। तो इस तेल में मसाले को ज़रूर ऐड करें। इसे भी हम लगभग एक दो मिनट बिल्कुल अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए अब लग रही है ना हमारी ये प्याज बिल्कुल शानदार सी। अब नेक्स्ट इसमें हम ऐड कर देंगे चिकन। इसे मैंने एक घंटे के बाद फ्रीज़र से निकाल लिया है। तो ये मसाले बिल्कुल अच्छे से चिकन में सेट हो गए हैं। इसे हमें इस मसाले के साथ बिल्कुल अच्छे से फ्राई करते रहने हैं जब तक ना इसमें से तेल अलग होने लगे। तो दोस्तों इस रेसिपी को DAK BUNGLOW CHICKEN ही क्यों कहा जाता है, इसके भी पीछे एक स्टोरी है। कहा जाता है ये रेसिपी ब्रिटिश के समय की है। कहा जाता है कि उस समय जब ब्रिटिश ऑफिसर्स या ट्रैवलर्स जब दूर दूर तक ट्रैवल करते थे तो रेस्ट लेने के लिए वो डाक बंगलो आया करते थे। डाक बंगलो मतलब पोस्ट ऑफिस के जो बंगलो होते थे। उस समय की डाक बंगलो हमारी आज की फाइव स्टार होटल जैसा हुआ करती थी। वहाँ पे कुछ भी फूड कुक करने के लिए वे लोग अपने ही सारे इंग्रेडिएंट्स का यूज़ करते थे, जैसे मीट, मिल्क, सब्जियाँ और मसाले भी वो लोग खुद ही तैयार करते थे। तो कहा जाता है कि जो भी ट्रैवलर्स नाइट स्टे करने के लिए वहाँ पे आते थे उनको ये चिकन डाक बंगलो वाली करी steamed rice के साथ सर्व किया जाता था। इस रेसिपी की स्पेशलिटी यही है कि इस रेसिपी में आलू और अंडे को साथ में कुक किया जाता है। और दोस्तों इधर हमारे चिकन भी बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो इसमें अब हमारे ये फ्राई किए हुए आलू को इसमें ऐड कर देंगे। इसे भी हम बिल्कुल अच्छे से फ्राई करते रहेंगे ताकि इसमें मसाले बिल्कुल अच्छे से चले जाए। दोस्तों ये चिकन डाक बंगलो की जो रेसिपी है वो आपको आज भी वेस्ट बंगाल के बहुत से ऑथेंटिक और पुराने रेस्टोरेंट्स में आपको मिल जाएंगे। अब नेक्स्ट दोस्तों मैंने इसमें दो हरे मिर्च ऐड किए हैं, आप अपने स्वाद अनुसार इसमें ज़्यादा या कम ऐड करें। तो हमने जो वो मसाला वाला पाउडर तैयार किया था ना, अब उस पाउडर को इसमें हमें ऐड कर देने हैं। एक्चुअली दोस्तों चिकन डाक बंगलो की जो असली टेस्ट है इस मसाले से ही आती है। इसे हमें बिल्कुल अच्छे से मिला लेने हैं लगभग दो से तीन मिनट।
और थोड़ी देर फ्राई करने के बाद ही देखिएगा दोस्तों, इसमें कितनी अच्छी सी खुशबू आने लगेगी। याद रखिए दोस्तों, इस रेसिपी में असली टेस्ट तभी आएगी जब आप इसको मसाले के साथ बिल्कुल अच्छे से फ्राई करेंगे। तो अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। याद रखिए इस रेसिपी में थोड़ी सी ज़्यादा ग्रेवी रखें, तो इसलिए मैंने इसमें एक बड़ा बोल वाला पानी ऐड कर दिया है। इसे हम थोड़ा सा मिला लेंगे और फिर इसमें हम नमक ऐड कर देंगे। मैंने इसमें लगभग एक बड़े टेबल स्पून जितना नमक यूज़ किया है। आप अपने स्वाद अनुसार इसमें ज़्यादा या कम ऐड करें। फिर इसे भी हम बिल्कुल अच्छे से मिला लेंगे और फिर इसमें हम ऐड कर देंगे हमारे ये फ्राई किए हुए अंडे को और इसे भी हमें बिल्कुल अच्छे से मिला लेने हैं। और जैसे ही इसमें बॉयल आने लगे, इसे हम लगभग बीस से पच्चीस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे ढक के कुक करेंगे। लगभग बीस मिनट के बाद अब मैंने इसमें से ढक्कन हटा दिया है। आप इसको बीच में एक दो बार ज़रूर चेक कर ले। तो ये देखिए हमारे इस ग्रेवी में कितनी अच्छी वाली कलर आई है, बहुत ही शानदार और लजीज सी लग रही है, है ना दोस्तों। इस रेसिपी के लिए इस ग्रेवी की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी ही होनी चाहिए। तो लास्ट में इसमें हमें ऐड कर देने हैं धनिया पत्ता, इससे इसकी टेस्ट दुगनी हो जाएगी। तो चलिए इसे भी हम बिल्कुल अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों ये रेसिपी आजकल बहुत ही कम बनते हैं, तो इस रेसिपी की असली स्वाद को पाने के लिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि इस रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करें एंड I promise आप सबको बहुत पसंद आने वाला है। तो चलिए बिना देर किए फटाफट इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये लीजिए, पेश है आप सबके लिए डाक बंगलो स्टाइल में डाक bungalow chicken curry की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको मेरी आज की रेसिपी और इस रेसिपी के पीछे की हिस्ट्री और स्टोरी बिल्कुल पसंद आई होगी। तो अगर आप सबको मेरी आज की वीडियो पसंद आई है तो इसे ज़रूर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you so much for watching.